तो अपने एंड्रॉइड फ़ोन के अंदर कैसे आप बीजीएमआई को एक क्लिक के अंदर इंस्टॉल कर सकते हो, इसके ऊपर मैंने डेडिकेटेड वीडियो बना दिया था। उस वीडियो का लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर दे दूंगा। तो जो भी सारे एंड्रॉइड प्लेयर्स है उनका तो प्रॉब्लम सॉल्व हो गया, पर जो आईफोन के प्लेयर्स है उनका अभी भी प्रॉब्लम बचा हुआ है कि भाई आईफोन के अंदर कैसे गेम को इंस्टॉल करें, या फिर किसी को अगर री इंस्टॉल करना हो, गलती से अनइंस्टॉल हो गया हो तो कैसे आप कर सकते हो। इस वीडियो के अंदर मैं आपको प्रैक्टिकल दिखाने वाला हूँ। इससे पहले मैं बता दिया था बस आपको, पर इस वीडियो के अंदर मैं प्रैक्टिकल करके दिखाऊंगा। तो वीडियो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव होने वाला है, लास्ट तक देखना। एंड आईफोन प्लेयर्स के लिए भाई वीडियो काफी हेल्पफुल होने वाला है, तो वीडियो का अभी से लाइक कर सकते हो। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है रुद्रा, आप देखो RP Information. चलो फटाफट शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो मेरे पास आईफोन 12 एंड आईफोन के अंदर ही मैं गेम खेलता हूँ। तो चलो सबसे पहले तो रिकॉर्डिंग मैंने स्टार्ट कर दिया एंड देख सकते हो ये मेरा मेन अकाउंट है। एंड अभी सबसे पहले यहाँ पर देख सकते हो जो भी सारे रिसोर्स पैक है ये सब कुछ डाउनलोड है मेरे पास फिलहाल। देख सकते हो ये मेरा अकाउंट है। तो अभी इसको अनइंस्टॉल करते हैं एंड दस जी बी प्लस यहाँ पर साइज हो गया था एप्लीकेशन का। तो चलो इसको यहाँ पर अनइंस्टॉल करने के लिए सिंपली मैंने इसके ऊपर टैप करके रखा, तो यहाँ पर डिलीट एप्लीकेशन का ऑप्शन आ चुका है। तो यहाँ पर डिलीट ऐप कर देते हैं। तो डिलीट ऐप करने के बाद देख सकते हो कहीं पर भी यहाँ पर एप्लीकेशन नहीं आने वाला, एप्लीकेशन परमानेंटली डिलीट हो चुका है। तो इसको इंस्टॉल करने के लिए आपको सिंपली जाना पड़ेगा ऐप स्टोर के अंदर, क्योंकि आपको पता होगा आईफोन से हम लोग थर्ड पार्टी साइट से कोई भी एप्लीकेशन इंस्टॉल नहीं कर सकते। जो भी करना पड़ेगा हमें ऐप स्टोर से ही करना पड़ेगा। यहाँ पर ऐप स्टोर के अंदर हम लोग आ चुके हैं। फिर आपके प्रोफाइल के ऊपर आपको टैप करना है। तो यहाँ पर प्रोफाइल के ऊपर टैप करने के बाद परचेस्ट का एक ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर देख सकते हो नोटिफिकेशन, उसके ऊपर परचेस्ट का ऑप्शन मिलेगा, तो इसके ऊपर मैंने टैप कर दिया। तो यहाँ पर थोड़ा नीचे स्क्रॉल डाउन करते हैं तो आज तक जो भी एप्लीकेशन मैंने इंस्टॉल किया है वो यहाँ पर देखने को हमें मिल जाता है। तो देख सकते हो यहाँ पर बीजीएमआई आ चुका है। तो इसके ऊपर अगर टैप करते हैं तो यहाँ पर नहीं एप्लीकेशन दिखाएगा, पर यहाँ पर देख सकते हो राइट साइड के अंदर डाउनलोड का ऑप्शन आ गया था। तो यहाँ पर डाउनलोड पे मैंने टैप कर दिया। तो यहाँ पर डाउनलोडिंग देख सकते हो स्टार्ट हो चुका है। एंड आईफोन के अंदर पता ही होगा जो भी एप्लीकेशन डाउनलोड होता है वो बाहर के साइड भी शो होता है। तो चलो मैं आपको दिखा देता हूँ, बाहर के साइड भी आ चुका है। तो यहाँ पर थोड़ा बैक करते हैं तो देख सकते हो बाहर के साइड भी यहाँ पर बीजीएमआई मेरा डाउनलोड स्टार्ट हो चुका है। तो थोड़ा अभी टाइम लगेगा, अभी थोड़ा वेट करना पड़ेगा। उससे पहले एक चीज़ बता दूं, तो मेरा जो फ़ोन है लगभग एक साल हो चुका है। मेरा एप्पल आईडी जब मैंने फ़ोन परचेस किया था उसके बाद ही क्रिएट करके बीजीएमआई को इंस्टॉल कर लिया था, जिसके कारण आज तक परचेस्ट के ऑप्शन में बीजीएमआई यहाँ पर शो हो रहा है। एंड इस ट्रिक को मैं बार बार यूज़ कर सकता हूँ, बीजीएमआई को अनइंस्टॉल करके फिर से मैं इंस्टॉल कर सकता हूँ। पर अगर आपके पास एक नया एप्पल आईडी है जिसके अंदर आज तक आपने एक बार भी बीजीएमआई को इंस्टॉल नहीं किया है तो ये ट्रिक वर्क नहीं होने वाला। मतलब मान लो आपने नया फ़ोन परचेस किया है, नया एप्पल आईडी आपने क्रिएट किया है बीजीएमआई बैन होने के बाद, तो आपका ये ट्रिक वर्क नहीं होने वाला। तब आपको सिंपली एक ऐसा बंदा को ढूंढना है जिसके एप्पल आईडी के अंदर ऑलरेडी बीजीएमआई को उसने एक बार इंस्टॉल किया है। तो ऐसे एक बंदे को ढूंढ के आप उसका एप्पल आईडी अपने डिवाइस के अंदर कनेक्ट करके बीजीएमआई को इंस्टॉल कर सकते हो। उसके बाद उसका एप्पल आईडी को लॉग आउट कर देना। तो सिंपल भाषा में कहे, जो एप्पल आईडी आप यूज़ करने वाले हो बीजीएमआई को इंस्टॉल करने के लिए, वो एप्पल आईडी से एक ना एक बार बीजीएमआई को इंस्टॉल किया गया हो तभी जाके ये ट्रिक वर्क करेगा, नहीं तो नहीं करने वाला। तो फिलहाल देख सकते हो मेरा यहाँ पर ऐप इंस्टॉल हो चुका है, ओपन का ऑप्शन आ चुका है। तो सिंपली ओपन में कर दिया। ओपन करने के बाद यहाँ पर देख सकते हो जो भी यहाँ पर प्रोसेस रहता है, जो भी परमिशन मांगते हैं वो यहाँ पर आपको देना पड़ेगा।
फिर यहाँ पर 20 एमबी के करीब एक अपडेट आपको देखने को मिलेगा। उसके बाद गेम को रिस्टार्ट करने के लिए बोलेगा, तो चलो फटाफट से रिस्टार्ट कर लेते हैं। यहाँ पर आ चुका है लॉगिन पेज। तो लॉगिन होने के बाद सिंपली मैं आ चुका हूँ गेम के अंदर बिना कोई प्रॉब्लम के। तो इस तरीके से काफ़ी ईजिली आप BGMI को इंस्टॉल कर सकते हो अपने किसी भी iOS device के अंदर, चाहे आईपैड हो या फिर आईफोन हो। बस आपके पास एक ऐसा एप्पल आईडी होना चाहिए जिसके अंदर आपने एक ना एक बार BGMI को इंस्टॉल किया है। तो सबसे पहले तो भाई वीडियो को शेयर करो उन दोस्तों के अंदर जिनके पास आईफोन है, एंड जो लोग नया आईफोन परचेज किया उनके अंदर आप इस वीडियो को शेयर कर सकते हो। बाकी Instagram पे फॉलो नहीं किया फॉलो कर सकते हो, इंस्टा आईडी है RP Information. कुछ भी अगर इन्फॉर्मेशन मेरे साथ आपको शेयर करना है तो आप Instagram के अंदर शेयर कर सकते हो। बाकी चैनल पे पहली बार आए हो ऐसे इन्फॉर्मेटिव कंटेंट डेली देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर देना। एंड अगर आपको 2.3 अपडेट के टॉप के फीचर्स के बारे में जानना है तो राइट साइड के अंदर वीडियो आ रहा है, टैप करके आप चेक कर सकते हो।